हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं study commerce. और आज हम इस वीडियो में UP TGT PGT commerce से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं regarding the subject business management. यह है पार्ट टू। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका link मिल जाएगा। आप हमारे लेक्चर की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, सिर्फ आपको Telegram ज्वाइन करना है। Telegram का link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप इस दिए गए क्यूआर कोड को भी स्कैन करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है तो आपको आवाज़ थोड़ा कम सुनाई दे सकता है। अगर आपको वॉल्यूम कम लग रहा है तो आप ईयरफोन लगा लीजिए। तो आइए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है need for achievement theory was propounded by. आपको बताना है कि नीड फॉर अचीवमेंट थ्योरी किसने दिया है। आपके ऑप्शन है हर्ज़बर्ग, मैकलेंड, व्रूम या फिर मैकग्रेगर। मैं आपको ये बता दूं कि ये जो चारों नाम हैं वो रिलेटेड है मोटिवेशन थ्योरी से। अगर आपने मोटिवेशन की सारी थ्योरीज पढ़ी हैं तो आपको पता होगा कि किसने कौन सी थ्योरी दी है, चाहे वो हर्ज़बर्ग हो, मैकलेंड हो, व्रूम हो या फिर मैकग्रेगर हो। तो हर्ज़बर्ग ने टू फैक्टर थ्योरी दिया है, मैकलेंड ने थ्योरी ऑफ नीड दिया है और व्रूम ने एक्सपेक्टेंसी थ्योरी दिया है और डगलस मैकग्रेगर ने थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई दिया है। तो एक बार चारों थ्योरीज को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हर्ज़बर्ग की, जिन्होंने टू फैक्टर थ्योरी दिया है। ये एक मोटिवेशन की थ्योरी है और ईयर याद रखिएगा, ईयर है 1959। तो हर्ज़बर्ग ने मोटिवेशन की एक थ्योरी दी जिसको उन्होंने टू फैक्टर थ्योरी कहा है। इसमें उन्होंने टू फैक्टर्स के बारे में बात की है। फर्स्ट है हाइजीन और सेकंड है मोटिवेशन। आपको पता होना चाहिए कि हाइजीन फैक्टर कौन है और मोटिवेशन फैक्टर कौन है। हाइजीन फैक्टर का क्या मतलब है कि वो फैक्टर जो एक एम्प्लॉय को मोटिवेट तो नहीं करते लेकिन उनका होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी तरफ मोटिवेशनल फैक्टर वो फैक्टर हैं जो एक एम्प्लॉय को मोटिवेट करते हैं। तो 10 हाइजीन फैक्टर दिए गए हैं और 6 मोटिवेशन फैक्टर दिए गए हैं। देखें यहाँ पे लिखा गया है 10 फैक्टर्स एज हाइजीन फैक्टर्स। सारा नाम आपको पता होना चाहिए, जैसे सैलरी, अगर आपको सैलरी मिल रही है तो वो एक हाइजीन फैक्टर होगा। इसी तरीके से जॉब सिक्योरिटी, वर्किंग कंडीशन, जहाँ पे भी आप काम कर रहे हो वहाँ की कंडीशन कैसी है, कंपनी की पॉलिसी और एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है, सुपरविजन कैसा है, relationship with supervisor, peers and subordinates, जो भी आपके सुपरवाइज़र हैं उनके साथ आपका रिलेशन कैसा है, जो भी पीयर्स हैं, जो भी आपके कलीग हैं, जो भी साथी हैं जो आपके साथ काम कर रहे हैं उनके साथ आपका कैसा रिलेशन है, ये भी आपका हाइजीन फैक्टर में आता है। और सबॉर्डिनेट्स के साथ भी आपका क्या रिलेशन है, ये भी हाइजीन फैक्टर के अंतर्गत आता है। इसके अलावा स्टेटस, पर्सनल लाइफ भी हाइजीन फैक्टर का ही एग्जाम्पल है।
दूसरी तरफ मोटिवेशन फैक्टर की बात करें तो छः मोटिवेशन फैक्टर दिए गए हैं। शॉर्ट में आप याद कर सकते हैं गरवार, growth, achievement, responsibility, work itself. कई बार लोगों के लिए जो उनका काम होता है वही उनके लिए मोटिवेशन का काम करता है। फॉर एग्जांपल, ज़्यादातर जो टीचर हैं उनको पढ़ाने में मज़ा आता है, तो टीचिंग इटसेल्फ उनके लिए वो एक मोटिवेशनल फैक्टर होता है। इसी तरीके से एडवांसमेंट और रिकॉग्निशन यानी पहचान, अगर आपको पहचान मिल रही है आपके काम से तो वो भी एक मोटिवेशन का फैक्टर होगा। यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो भी हाइजीन फैक्टर है वो एक फाउंडेशन की तरह है, यानी जैसे बिल्डिंग की नींव होती है, फाउंडेशन होता है, उसी तरीके से हाइजीन भी एक फाउंडेशन है, यानी इसका होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और दूसरी तरफ जो मोटिवेशन फैक्टर है उन्हें ब्रिक्स कहा जाता है, यानी जो बिल्डिंग की जो ईंटें होती हैं वो मोटिवेशन होती हैं। तो बेसिकली मैंने हर्ज़बर्ग के टू फैक्टर थ्योरी के बारे में आपको ब्रीफली यहाँ पे बता दिया है। इस वीडियो में जो भी टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ मैंने ऑलरेडी डिटेल में लेक्चर बना लिया है, तो अगर आप चाहते हैं कि सारे मोटिवेशन की थ्योरीज को डिटेल में पढ़ें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप डिटेल में सारे लेक्चर्स को देख सकते हैं। अब आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मैकलेन। तो मैकलेन ने थ्योरी ऑफ नीड्स के बारे में बताया है। तो डेविड मैकलेन ने तीन तरीके की नीड को आइडेंटिफाई किया जो कि एक पर्सन को मोटिवेट करने में कैपेबल है। तीन तरीके के नीड कौन-कौन से हैं ये आपको पता होना चाहिए। फर्स्ट है नीड फॉर अचीवमेंट, नेक्स्ट है नीड फॉर पावर और थर्ड है नीड फॉर एफिलिएशन। अगर आपने मैस्लो की नीड हायरार्की थ्योरी पढ़ी है तो आपको ये सारे नीड्स जो है आसानी से समझ में आ सकते हैं। नीड फॉर अचीवमेंट जो है वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड की तरह है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड ये हाईएस्ट लेवल ऑफ नीड है। नीड फॉर अचीवमेंट को आप सेल्फ सेटिस्फैक्शन से याद कर सकते हैं, यानी कि वो आपकी हाईएस्ट लेवल ऑफ नीड जो कि आपको सबसे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड कराता हो। जैसे किसी राइटर को राइटर बनना है तो उसके लिए वो हाईएस्ट सेटिस्फैक्शन होगा, वो उसके लिए नीड फॉर अचीवमेंट होगा। इसी तरीके से कोई साइंटिस्ट बनना चाहता है या कोई सिंगर बनना चाहता है या कोई राइटर बनना चाहता है, तो ये सब सारी चीज़ें जो एग्जाम्पल है वो नीड फॉर अचीवमेंट का एग्जाम्पल होगा। शॉर्ट में इसको हम कैपिटल में ए सी एच लिखते हैं, अचीवमेंट। इसी तरीके से पावर को हम पी डब्ल्यू आर और एफिलिएशन को ए डबल एफ कैपिटल में लिखते हैं। हो सकता है एग्जाम में आपको पूरा न देके शॉर्ट में दिया हो तो आपको शॉर्ट फॉर्म भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट है need for power. Need for power जो है वो स्टीम नेट की तरह है।
यानी कि आपको कंट्रोल चाहिए। पावर का क्या मतलब है? कंट्रोल। आप दूसरे लोगों पे, दूसरे इवेंट्स पे कंट्रोल करना चाहते हैं। जैसे कई सारे स्टूडेंट जो हैं वो आईएएस इसलिए बनते हैं ताकि उनके पास पावर आए। ज़्यादातर जो पॉलिटिशियन होते हैं वो सीएम पीएम बनना चाहते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि उनके पास पावर हो। तो नीड फॉर पावर इसी को बताता है। नेक्स्ट है need for affiliation. Need for affiliation जो है वो आपका सोशल नीड की तरह है। सोशल नीड की तरह हम सभी सोशल एनिमल हैं, हमें एक दूसरे से बात करना पसंद है, साथ में खाना खाना पसंद है। तो सोशल नीड क्या है? जब आप लोगों से एफिलिएट होना चाहते हो, जुड़ना चाहते हो, बात करना चाहते हो, तो उसे हम नीड फॉर एफिलिएशन कहेंगे। जनरली जो टीचिंग प्रोफेशन है वो एक इसका अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है, क्योंकि टीचिंग में भी हम क्या करते हैं, नए नए स्टूडेंट से हर साल मिलते रहते हैं। तो ये आपने मैकलेन की थ्योरी ऑफ नीड को ब्रीफली देख लिया। अब बात करते हैं विक्टर व्रूम की, जिन्होंने दिया है एक्सपेक्टेंसी थ्योरी, और ईयर याद रख लेना 1964, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो विक्टर व्रूम ने मोटिवेशन के प्रोसेस को एक्सप्लेन किया कि किस स्टेप से हो के एक इंडिविजुअल जो है वो मोटिवेट होता है। तो विक्टर व्रूम ने तीन एलिमेंट्स के बारे में हमें बताया। फर्स्ट है एक्सपेक्टेंसी, सेकंड है इंस्ट्रूमेंटैलिटी और थर्ड है वैलेंस। एक्सपेक्टेंसी का क्या मतलब है कि आप क्या एक्सपेक्ट करते हो। फॉर एग्जांपल, अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि अगर हम चार घंटा पढ़ें तो आपका पीजीटी एग्ज़ाम जो है वो क्लियर हो जाएगा, तो जितना एक्सपेक्टेंसी होगा उतना ही ज़्यादा आप एफर्ट लगाओगे। इंस्ट्रूमेंटैलिटी क्या है? इंस्ट्रूमेंटैलिटी है परफॉर्मेंस। अगर आप ज़्यादा एफर्ट लगाओगे तो ज़्यादा परफॉर्मेंस निकल के आएगी। सपोज कर लेते हैं 80% मार्क्स आपका पीजीटी में आ जाता है। और वैलेंस क्या है? ये है वैल्यू। जो भी रिवॉर्ड आप प्राप्त करना चाहते हो उसकी वैल्यू आपके लिए कितनी। फॉर एग्जांपल, अगर आपको पीजीटी एग्ज़ाम क्लियर करना ही करना है, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको जॉब चाहिए ही चाहिए, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और ज़्यादा वैल्यूबल होने से आप ज़्यादा मेहनत करोगे। तो यहाँ पे विक्टर व्रूम ने मोटिवेशन के प्रोसेस के बारे में बताया है तीन एलिमेंट्स के थ्रू। मैं यहाँ पे शॉर्ट में आपको मोटिवेशन का फॉर्मूला बता दे रहा हूँ। Motivation is equal to expectancy into instrumentality into valence. ये शॉर्ट में आप याद रखिएगा। अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है theory X and theory Y. इसको दिया है डगलस मैग्रेगर ने।
डगलस मैकग्रेगर ने थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई दिया है इन द ईयर 1960, 1960 में डगलस मैकग्रेगर ने थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई दिया है। थ्योरी एक्स जो है वो एक ट्रेडिशनल अप्रोच है और थ्योरी वाई जो है वो एक मॉडर्न अप्रोच है। थ्योरी एक्स ये बताता है कि एक एम्प्लॉय खुद से काम नहीं करना चाहता, उसे क्लोज सुपरविजन की ज़रूरत है काम कराने के लिए। तो इस तरीके से आप कह सकते हो कि थ्योरी एक्स जो है वो एक नेगेटिव और ट्रेडिशनल अप्रोच है। दूसरी तरफ थ्योरी वाई जो है वो एक पॉजिटिव अप्रोच है, मॉडर्न अप्रोच है, जो ये कहता है कि एम्प्लॉय खुद से काम करना चाहते हैं, खुद से रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं। तो ये है थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई ब्रीफली। अब वापस से क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में आपसे पूछा था कि need for achievement theory was propounded by, तो मैंने आपको अभी बताया कि हर्ज़बर्ग ने क्या दिया है, टू फैक्टर थ्योरी। आपको मैंने बताया कि टू फैक्टर में हाइजीन फैक्टर और मोटिवेशन फैक्टर दिया है। मैकलेन ने आपको थ्योरी ऑफ नीड के बारे में बताया है, जैसे need for achievement, need for power और need for affiliation. Victor Vroom में क्या दिया है, एक्सपेक्टेंसी थ्योरी। और डगलस मैकग्रेगर ने दिया है theory X and theory Y. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। तो मैकलेन ने नीड फॉर अचीवमेंट थ्योरी दिया है, तो फर्स्ट का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। देखिए, सिर्फ आप क्वेश्चन और आंसर के चक्कर में ना पड़ें, क्योंकि एग्जाम में हो सकता है कि जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया उससे ना पूछ के नीड फॉर पावर पूछ दें या नीड फॉर एफिलिएशन पूछ दें। तो आपको सारी चीज़ें समझ में आनी चाहिए। और इस वीडियो में मैं सिर्फ ब्रीफ में आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ, डिटेल में बता नहीं रहा हूँ। अगर आप डिटेल में देखना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से वहाँ से डिटेल में आप सारे लेक्चर्स को देख सकते हो। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How many possible leadership behaviours have been visualised in managerial grid. आपको बताना है कि मैनेजरियल ग्रिड में जो मैक्सिमम लीडरशिप स्टाइल है कितना हो सकता है, पॉसिबल लीडरशिप बिहेवियर कितना हो सकता है। एक बार ऑप्शन देख लेते हैं, क्या ये 81 होगा, 83 होगा, 49 होगा या फिर 64 होगा। एक बार मैनेजरियल ग्रिड के बारे में समझ लेते हैं। मैनेजरियल ग्रिड को हम बोलते हैं लीडरशिप ग्रिड। मैं यहाँ पे साथ के साथ लिख भी दे रहा हूँ। और इसको दिया है Robert R Black and J S Morton.
तो मैनेजरियल ग्रिड या लीडरशिप ग्रिड को दिया है Robert R Black and J S Morton ने। और मैनेजरियल ग्रिड क्या है? बेसिकली ये एक लीडरशिप की थ्योरी है, लीडरशिप की थ्योरी है। और बहुत ही स्पेसिफिक बात करूं तो ये बिहेवियरल थ्योरी है, बिहेवियरल बिहेवियरल थ्योरी है। बिहेवियरल थ्योरी में दो चीज़ें आती हैं, मैनेजरियल ग्रिड और लिकर्ट्स का फोर सिस्टम ऑफ मैनेजमेंट। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। अब बार बार एक शब्द आ रहा है ग्रिड, ग्रिड को आप बॉक्स भी कह सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देखो, ये जो बॉक्स है इसे हम ग्रिड कहते हैं। इसी तरीके से ये जो बॉक्स है, हर एक इंडिविजुअल बॉक्स को हम ग्रिड कहते हैं। तो काउंट कर लेते हैं कितना बॉक्स होगा, one two three four five six seven eight nine. ये हमने हॉरिजॉन्टली कर लिया। अब हम वर्टिकली काउंट कर लेते हैं, one two three four five six seven eight nine, यानी nine into nine. Total number of grid कितने हो जाएंगे, एटी वन। तो ये 81 ग्रिड क्या बताते हैं? हर एक ग्रिड या बॉक्स जो है वो एक यूनिक लीडरशिप स्टाइल को बताता है। तो टोटल 81 बॉक्स हैं, 81 ग्रिड हैं, यानी कि total 81 different types of leadership style को बताता है। आपको सारे लीडरशिप स्टाइल को नहीं पढ़ना है, सिर्फ पांच इंपॉर्टेंट है जिसे आपको एग्जाम के लिए याद रखना है। मैं आपको याद करा देता हूँ। फर्स्ट है वन वन स्टाइल, जिसको हम बोलते हैं इम्पावरिज्ड मैनेजमेंट। इसका क्या मतलब है कि आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मैनेजरियल ग्रिड है वो टू डायमेंशनल है। टू डायमेंशनल का क्या मतलब है कि यहाँ पे जो लीडर है वो दो चीज़ों पे फोकस करेगा, फर्स्ट कंसर्न फॉर पीपल और नेक्स्ट है कंसर्न फॉर प्रोडक्शन। यानी कि जो लीडर है वो दो चीज़ों पे ध्यान रखेगा, कंसर्न करेगा, या तो प्रोडक्शन हो सकता है या तो पीपल हो सकता है। पीपल मतलब जो एम्प्लॉय जो काम कर रहे हैं आपके साथ। तो फर्स्ट जो स्टाइल है उसको बोलते हैं वन वन स्टाइल, इसको हम बोलते हैं इम्पावरिज्ड मैनेजमेंट। तो इम्पावरिज्ड मैनेजमेंट जो एक लीडरशिप स्टाइल है वो ये बताता है कि जो लीडर है वो न तो कंसर्न होता है प्रोडक्शन को लेके और न ही कंसर्न होता है पीपल यानी जो एम्प्लॉय हैं उनको लेकर। तो यहाँ पे इम्पावरिज्ड मैनेजमेंट को हम क्या बोलेंगे, low concern for production and low concern for people. इसका जस्ट उल्टा होता है नाइन नाइन स्टाइल, जिसको हम बोलते हैं टीम मैनेजमेंट। इसमें जो लीडर होता है वो हाई कंसर्न होता है for production and high concern for people. तो नाइन नाइन जिसको हम टीम मैनेजमेंट कहते हैं, इसको हम बोलते हैं high concern for production and high concern for people.
बीच में आता है फाइव फाइव स्टाइल, जिसको हम बोलते हैं middle of the road management. इसमें जो लीडर होता है वो बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं होता प्रोडक्शन को लेके और बहुत ही कम कंसर्न नहीं होता प्रोडक्शन को लेके। सेम चीज़ पीपल को लेके भी है, वो मॉडरेट या मिडिल लेवल पे होता है, बहुत ज़्यादा नहीं बहुत कम नहीं, मॉडरेट लेवल पे कंसर्न होता है प्रोडक्शन के लिए और पीपल के लिए। तो मिडिल ऑफ द रोड को हम बोलते हैं moderate concern for production and moderate concern for people. Next होता है वन एंड नाइन स्टाइल, इसको हम बोलते हैं कंट्री क्लब मैनेजमेंट। क्लब में जैसे लोग होते हैं, पीपल, जैसे आप जानते हो कि क्लब में लोग होते हैं, तो ऐसा लीडरशिप स्टाइल जहाँ पे लीडर ज़्यादा लोगों पे कंसर्न है, यानी लोगों के लिए कंसर्न है। तो कंट्री क्लब मैनेजमेंट में क्या होता है, low concern for production and high concern for people. Last है नाइन एंड वन स्टाइल, जिसको हम बोलते हैं अथॉरिटी कंप्लायंस। इसमें क्या होता है कि जो लीडर होता है वो ज़्यादा कंसर्न होता है प्रोडक्शन को लेके और पीपल को लेके कम कंसर्न होता है। तो यहाँ पे अथॉरिटी कंप्लायंस में क्या हो जाएगा, high concern for production and low concern for people. तो एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूँ आपको कि मैनेजरियल ग्रिड या लीडरशिप ग्रिड जो है वो लीडरशिप की थ्योरी है। स्पेसिफिकली बात करें तो ये बिहेवियरल थ्योरी है और मैनेजरियल ग्रिड को Robert R Black and J S Morton ने दिया है और ये टू डायमेंशनल लीडरशिप स्टाइल है। फर्स्ट है concern for people and second है कंसर्न फॉर प्रोडक्शन। तो ये था मैनेजरियल ग्रिड। अब वापस से क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में आपसे पूछा था कि how many possible leadership behaviour have been visualised in managerial grid. मैंने आपको अभी बताया कि 81 total number of leadership style होता है। तो सेकंड का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Contingency approach of leadership was developed by. आपको बताना है कि कंटिजेंसी अप्रोच ऑफ लीडरशिप किसने डेवलप किया है। आपके ऑप्शन है फिडलर, लीकर्ड, ब्लैंकर्ड या फिर नन ऑफ द अबव. ये तीनों जो नाम आपको दिए गए हैं ये लीडरशिप थ्योरी से रिलेटेड है, यानी इन्होंने लीडरशिप की थ्योरी दी है। तो आपको तीनों थ्योरी पता होना चाहिए कि फिडलर ने कौन सी लीडरशिप की थ्योरी दी है, लिकर्ड ने कौन सी लीडरशिप की थ्योरी दी है और ब्लैंकर्ड ने कौन सी लीडरशिप की थ्योरी दी है। ब्रीफली हम यहाँ पे देख लेते हैं सारे थ्योरीज को। सबसे पहले बात करते हैं फिडलर की, जिन्होंने दिया है कंटिजेंसी थ्योरी, या इसको हम एलपीसी थ्योरी के नाम से भी जानते हैं। एलपीसी का पूरा नाम है लीस्ट प्रेफर्ड कोवर्कर। अभी इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, सिर्फ आपको अभी एलपीसी का पूरा नाम पता होना चाहिए। और कंटिजेंसी का क्या मतलब है, सिचुएशन।
तो फिडलर ने ये बताया कि एक लीडरशिप की जो इफेक्टिवनेस है, जो प्रभावशीलता है, वो दो बातों पर निर्भर करेगी। पहला कि लीडर कौन सी लीडरशिप स्टाइल अपना रहा है, दूसरा सिचुएशन कैसा है। तो इस तरीके से फिडलर ने दो फैक्टर्स के बारे में बात किया है। फर्स्ट है लीडरशिप स्टाइल और दूसरा है सिचुएशनल वेरिएबल। तो हम दोनों चीज़ को पहले समझ लेते हैं। फर्स्ट बात करते हैं लीडरशिप स्टाइल की। तो फिडलर ने ये कहा कि एक लीडर दो तरीके की लीडरशिप स्टाइल को अपना सकता है। फर्स्ट है टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल और सेकंड है relationship oriented leadership style. Task का क्या मतलब है कि जो जॉब आप कर रहे हो, जो काम आप कर रहे हो, उस पर ज़्यादा फोकस करे लीडर। और रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल का क्या मतलब है कि लीडर रिलेशनशिप पे ज़्यादा फोकस करता है, यानी जो भी उसका एम्प्लॉय के साथ रिलेशन है वो ज़्यादा एम्प्लॉय को कंसर्न करता है, यानी वो ज़्यादा एम्प्लॉय के लिए कंसर्न रहता है। तो दो तरीके के लीडरशिप स्टाइल हैं, टास्क ओरिएंटेड और रिलेशनशिप ओरिएंटेड। टास्क ओरिएंटेड को हम जॉब ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल कहते हैं और रिलेशनशिप ओरिएंटेड को हम बोलते हैं एम्प्लॉय ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल। अब एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि फील्डर ने ये कहा कि कोई भी लीडर किसी एक लीडरशिप स्टाइल को अपनाता है और ये जो लीडरशिप स्टाइल है वो एक लीडर की फिक्स्ड होती है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना कि एक लीडर कोई भी लीडरशिप जो स्टाइल वो अपनाता है वो हमेशा उसी को लेके कांस्टेंट रहता है, यानी वो लीडरशिप स्टाइल फिक्स्ड होती है। अब फील्डर ने ये कहा कि जो लीडरशिप स्टाइल है, एक लीडर कौन सी लीडरशिप स्टाइल अपना रहा है, इसे हमें पता करना होगा। तो कैसे पता करेंगे, उसके लिए उन्होंने एक एलपीसी क्वेश्चनायर बनाया। एलपीसी मैंने आपको अभी बताया था कि least preferred coworker questionnaires. Questionnaire का क्या मतलब होता है? Formal set of questions, formal set of questions. कुछ क्वेश्चंस बना दिए जाते हैं और उसके बेसिस पे हम रिव्यू लेते हैं। तो इस क्वेश्चनायर में जो भी लीडर होगा, ध्यान रखना कि ये जो क्वेश्चनायर है वो लीडर भरेगा। तो लीडर से रिक्वेस्ट किया जाता है कि जो भी उसके कोवर्कर्स हैं उनको वो रैंक करें, और किस प्रेफरेंस में करना है, लीस्ट प्रेफर्ड, यानी कि वन से लेके एट तक उसको रैंक करना है। अगर सपोज कर लो कि कोई लीडर है, उसे कोवर्कर्स जो उसके कोवर्कर्स हैं वो उसको पसंद नहीं करता तो उसे वन पॉइंट दे सकता है। अगर पसंद करता है तो वो उसे आठ पॉइंट दे सकता है, बीच में कोई भी नंबरिंग कर सकता है। तो जो लीडर ज़्यादा एलपीसी मार्क्स देगा, यानी ज़्यादा पॉइंट देगा, इसका क्या मतलब है कि वो ज़्यादा अपने कोवर्कर्स को पसंद करता है, यानी कि हाई एलपीसी लीडर के पास रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल होगी, यानी वो एक रिलेशनशिप ओरिएंटेड स्टाइल को अपनाएगा क्योंकि वो अपने कोवर्कर्स को पसंद करता है। सीधी सीधी बात है, अगर अपने कोवर्कर्स को आप पसंद करते हो तो उसको ज़्यादा मार्क्स दोगे, कम पसंद करते हो तो कम मार्क्स दोगे। तो हायर एलपीसी लीडर जो होगा वो ज़्यादा रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल को अपनाएगा, और जो लोअर एलपीसी लीडर है वो टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल को अपनाएगा।
तो उम्मीद है आपको लीडरशिप स्टाइल के बारे में यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब वापस से देख लेते हैं, मैंने आपको क्या बताया कि लीडरशिप स्टाइल दो तरीके की हो सकती हैं, टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल और रिलेशनशिप ओरिएंटेड स्टाइल। अब कैसे पता करेंगे कि कौन सा लीडर कौन सी लीडरशिप स्टाइल को अपनाता है? तो हम क्या करेंगे, एलपीसी क्वेश्चनायर बनाएंगे। अगर सपोज कर लेते हैं कि जो लीडर है वो अपने कोवर्कर्स को फेवरेबली रेट करता है, व्यू करता है, तो उसका क्या मतलब है कि वो हाई एलपीसी लीडर होगा, और अपने कोवर्कर्स को कम मार्क्स देता है, इसका मतलब क्या है, वो लो एलपीसी लीडर होगा। अगर हाई एलपीसी लीडर है तो उसका मतलब क्या है, वो रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल को अपनाता है। अगर वो लो एलपीसी लीडर है, इसका मतलब टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल को वो अपनाता है। उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। तो अभी मैंने आपको बताया कि हाई एलपीसी लीडर का क्या मतलब है कि वो रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल अपनाता है, और लो एलपीसी लीडर है तो यानी टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल अपनाता है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि दो फैक्टर्स के बारे में बताया गया है, फर्स्ट है लीडरशिप स्टाइल और दूसरा है सिचुएशनल वेरिएबल। तो लीडरशिप स्टाइल आपने समझ लिया, अब समझ लेते हैं सिचुएशनल वेरिएबल क्या है। तो तीन तरीके के सिचुएशनल वेरिएबल दिए गए हैं। फर्स्ट है leader member relationship, task structure, position power. First बात करते हैं leader member relationship. Leader member relationship का क्या मतलब है कि लीडर और उसके मेंबर के बीच में रिलेशनशिप कैसा है। जाहिर सी बात है, या तो रिलेशनशिप अच्छा होगा या बुरा होगा, गुड होगा या बैड होगा। तो अगर लीडर मेंबर रिलेशनशिप गुड है तो यानी वो फेवरेबल होगा, बैड है यानी वो अनफेवरेबल होगा। इसी तरीके से टास्क स्ट्रक्चर देखेंगे हम, जो भी काम है, जो भी टास्क है, क्या वो स्ट्रक्चर्ड है या अनस्ट्रक्चर्ड है। स्ट्रक्चर्ड होगा तो उसे हम फेवरेबल मानेंगे और अनस्ट्रक्चर्ड होगा तो उसे हम अनफेवरेबल मानेंगे। नेक्स्ट है पोजीशन पावर, या तो आपके पास पोजीशन पावर स्ट्रांग होगी या वीक होगी। तो अगर पोजीशन स्ट्रांग है तो वो फेवरेबल होगा और वीक है तो वो अनफेवरेबल कैटेगरी में आएगा। अब देख लेते हैं कि क्या सिचुएशन ओवरऑल बन रही है। तो अगर सपोज कर लेते हैं कि जो सिचुएशनल वेरिएबल है वो बहुत ज़्यादा फेवरेबल है या बहुत ज़्यादा अनफेवरेबल है, दोनों कंडीशन है, या तो फेवरेबल होगा या तो अनफेवरेबल होगा। दोनों अगर ऐसी सिचुएशन है कि जो भी आपका सिचुएशनल वेरिएबल है वेरी फेवरेबल है या वेरी अनफेवरेबल, दोनों ही कंडीशन में ये रेकमेंड किया जाता है कि एक लीडर को टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल अपनाना चाहिए। अगर मॉडरेटली फेवरेबल है या फिर अनफेवरेबल है तो यहाँ पे रेकमेंड किया जाता है कि एक लीडर को रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडरशिप स्टाइल अपनाना चाहिए। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि सपोज कर लो कि सिचुएशनल वेरिएबल और लीडरशिप स्टाइल में अगर कोई मिसमैच हो जाए तब हम क्या करेंगे। तो ऐसी सिचुएशन में हम लीडर को चेंज कर सकते हैं as per situational variable. Suppose कर लेते हैं दो भाई हैं एक्स और वाई, एक्स जो है वो बहुत ही काम रहता है और वाई जो है वो बहुत एग्रेसिव रहता है। तो सपोज कर लो कि एक सिचुएशन आ गई शादी की, तो एक्स बहुत काम है, तो ऐसे कंडीशन में आप एक्स को भेज सकते हैं। दूसरा कंडीशन क्या है, सपोज कर लेते हैं कि कोई ऐसा सिचुएशन आया है जहाँ पे गुस्सा दिखाना है या फिर एग्रेशन की ज़रूरत है, तो आप वहाँ पे वाई को भेज सकते हैं। तो उसका क्या मतलब है कि जैसी सिचुएशन होगी वैसा लीडरशिप स्टाइल आप अपनाएंगे। तो फर्स्ट यहाँ पे यही कह रहा है कि अगर सिचुएशनल वेरिएबल और लीडरशिप स्टाइल में मिसमैच हो जाता है तो आपके सामने दो ऑप्शन है। फर्स्ट, लीडर को चेंज कर दीजिए as per need of the situational variable, जैसी नीड हो वैसा लीडर आप लगाइए। दूसरा, सिचुएशनल वेरिएबल को चेंज कर दीजिए जैसा लीडरशिप स्टाइल की डिमांड हो। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखिएगा कि कभी भी लीडर की जो लीडरशिप स्टाइल है इसको हम चेंज नहीं कर सकते, ये ध्यान रखना, क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि लीडर की जो लीडरशिप स्टाइल होती है वो फिक्स्ड होती है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। आप लीडर को चेंज कर सकते हैं, सिचुएशनल वेरिएबल को चेंज कर सकते हैं, लेकिन एक लीडर की लीडरशिप स्टाइल को आप चेंज नहीं कर सकते। तो ये था फिडलर का कंटिंजेंसी थ्योरी। उम्मीद है आपको ये चीज़ें आराम से समझ में आई होंगी। अब आगे बढ़ते हैं, लिकर्ट्स के बारे में जानते हैं। तो लिकर्ट्स ने फोर सिस्टम ऑफ मैनेजमेंट दिया है। आप इसको एक तरीके से समझ सकते हैं कि लिकर्ट ने चार तरीके के different types of leadership style के बारे में बात किया है, जिसको उन्होंने सिस्टम कहा है। फर्स्ट बात करते हैं, फर्स्ट है एक्सप्लॉयटेटिव ऑटोक्रेटिक, सेकंड है बेनेवोलेंट ऑटोक्रेटिक, थर्ड है कंसल्टेटिव और फोर्थ और लास्ट है डेमोक्रेटिक। एक एक करके जान लेते हैं। सबसे पहले है एक्सप्लॉयटेटिव ऑटोक्रेटिक। ये हाईली ऑटोक्रेटिक है, यानी इसमें जो लीडर है वो डिक्टेटर की तरह होगा। अपने जो भी कोई डिसीजन लेगा उसमें जो भी सबॉर्डिनेट्स हैं उनसे कोई भी कंसल्टेशन नहीं होगी, सबॉर्डिनेट्स कभी भी कॉन्फिडेंस में नहीं होंगे और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट कंट्रोल करेगा सबॉर्डिनेट्स पे, और ज़्यादातर वो निगेटिव इंसेंटिव देता है अपने सबॉर्डिनेट्स को। नेक्स्ट है बेनेवोलेंट ऑटोक्रेटिक। ये लिबरल ऑटोक्रेटिक की तरह होते हैं, जैसे हमारे पेरेंट्स होते हैं वो ऑटोक्रेटिक होते हैं बट थोड़े लिबरल होते हैं। जैसे गाँव में क्या होता है कि लड़कियों को बाहर जाने की परमिशन नहीं होती, ज़्यादातर जो पेरेंट्स होते हैं वो एक बेनेवोलेंट ऑटोक्रेटिक की तरह काम करते हैं। तो इसमें स्ट्रिक्ट कंट्रोल होता है और पॉजिटिव के साथ साथ निगेटिव इंसेंटिव भी दिया जाता है सबॉर्डिनेट्स को। नेक्स्ट है कंसल्टेटिव। जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे ज़्यादा कंसल्टेशन होता है और जो सबॉर्डिनेट्स हैं उन पे कंट्रोल कम होता है और ज़्यादातर कोशिश किया जाता है कि पॉजिटिव इंसेंटिव ही दिया जाए सबॉर्डिनेट्स को। लास्ट है डेमोक्रेटिक। जैसे नाम से ही पता चल रहा है डेमोक्रेटिक का क्या मतलब है कि हम अपने सबॉर्डिनेट से हमेशा कंसल्टेशन करेंगे।
और इस पे हम सबॉर्डिनेट्स को सेल्फ कंट्रोल पे फोकस करते हैं कि जो सबॉर्डिनेट्स हैं उस पे हमें कंट्रोल ना करना पड़े, बल्कि जो सबॉर्डिनेट्स हैं वो खुद से सेल्फ कंट्रोल लेके आए। फॉर एग्जांपल क्लास फोर्थ के बच्चे को या छोटे बच्चों को आप डांट के बोल सकते हो कि आप पढ़ो, लेकिन आप जो इस वीडियो को देख रहे हो, जो पीजीटी का एग्जाम क्लियर करना चाहते हो, उनको मैं डांट के नहीं पढ़ा सकता। वो अपनी मर्जी से इस वीडियो को कंटिन्यू कर रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं। यानी कि आपके अंतर्गत सेल्फ कंट्रोल है। आपने लैपटॉप खोला, मोबाइल खोला, टैबलेट खोला, जहां भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आपने खुद से खोला है और खुद पढ़ाई कर रहे हो। तो डेमोक्रेटिक में क्या होता है कि जो सबॉर्डिनेट्स पे कंट्रोल होता है उसमें हम सेल्फ कंट्रोल पे एम्फेसाइज करते हैं ज़्यादातर, और इसमें हम नेगेटिव इंसेंटिव को इग्नोर करते हैं, नेगेटिव इंसेंटिव हम नहीं देते हैं। यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि लीकर्ट्स ने फोर सिस्टम ऑफ मैनेजमेंट दिया है, चारों सिस्टम का नाम पता होना चाहिए। फर्स्ट है एक्सप्लॉयटेटिव ऑटोक्रेटिक, नेक्स्ट है बेनेवोलेंट ऑटोक्रेटिक, थर्ड है कंसल्टेटिव ऑटोक्रेटिक और लास्ट और फोर्थ है डेमोक्रेटिक। तो ये चारों सिस्टम के बारे में आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। अब आइए नेक्स्ट थ्योरी की बात करते हैं। नेक्स्ट थ्योरी का नाम है life cycle theory of leadership, जिसको दिया है हर्से एंड ब्लैंकेट ने। इसीलिए इस थ्योरी को हम बोलते हैं life cycle theory of Hersey and Blanchard. अभी आपने देखा कि एक लीडर जो है वो टू डायमेंशनल लीडरशिप स्टाइल को अपनाता है, जिसमें वो जो रिलेशनशिप बिहेवियर है उस पर फोकस करता है और टास्क बिहेवियर पे फोकस करता है, यानी वो टास्क पे ज़्यादा कंसर्न रहता है और पीपल पे भी कंसर्न रहता है। लेकिन हर्से और ब्लैंकेट ने एक और एलिमेंट के बारे में बताया जो कि है मैच्योरिटी ऑफ सबॉर्डिनेट्स। जो भी सबॉर्डिनेट्स हैं उनकी मैच्योरिटी कैसी है ये डिटरमाइन करेगा कि कौन से लीडरशिप स्टाइल को हम अपनाएंगे। तो सबॉर्डिनेट्स की जो मैच्योरिटी है वो लो से हाई की तरफ जाएगी। आप सभी जानते हैं जो सबॉर्डिनेट्स है वो इमेच्योरिटी से मैच्योरिटी की तरफ जाएंगे। तो सपोज कर लेते हैं कि जो सबॉर्डिनेट्स हैं वो मैच्योर हैं, तो वहाँ पे हम डेलीगेटिंग स्टाइल और पार्टिसिपेटिंग स्टाइल को अपनाएंगे। अगर जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनकी मैच्योरिटी लेवल लो है, यानी वो इमेच्योर हैं, तो वहाँ पे हम सेलिंग स्टाइल और टेलिंग स्टाइल को अपनाएंगे। तो इस तरीके से आपको यहाँ ये समझना है कि हर्से और ब्लैंकेट ने चार तरीके के लीडरशिप स्टाइल के बारे में बताया। फर्स्ट है डेलीगेटिंग स्टाइल, सेकंड है पार्टिसिपेटिंग स्टाइल, थर्ड है सेलिंग स्टाइल और फोर्थ है टेलिंग स्टाइल। ये चारों तरीके के लीडरशिप स्टाइल को मैंने डिटेल में डिस्कस किया। तो अगर आप चाहते हैं कि डिटेल में आप उसको पढ़ें तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पढ़ सकते हैं। तो डेलीगेटिंग में क्या होगा, low task and low relationship होगा। पार्टिसिपेटिंग में क्या होगा, low task and high relationship होगा। सेलिंग में क्या होगा, high task and high relationship होगा। और टेलिंग में high task and low relationship होगा। तो वापस से क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में आपसे पूछा था कि contingency approach of leadership was developed by, तो फेडलर ने क्या दिया है, कंटिजेंसी अप्रोच दिया है लीडरशिप का। तो थर्ड का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। लीकर्ट ने फोर्थ सिस्टम ऑफ मैनेजमेंट दिया है।
Four system of management मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ, साथ के साथ आप नोट भी करते जाइएगा। और ब्लैंकेट ने लाइफ साइकिल थ्योरी दिया है ऑफ लीडरशिप। तो थर्ड का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A superior can delegate to his subordinates. एक सुपीरियर जो है वो क्या डेलीगेट कर सकता है, हस्तांतरित कर सकता है सबऑर्डिनेट्स को। आपके ऑप्शन है only authority, only responsibility, both authority and responsibility, neither authority nor responsibility. तो सबसे पहले जान लेते हैं कि सुपीरियर और सबऑर्डिनेट कौन है। सुपीरियर ऊपर होता है और सबऑर्डिनेट नीचे, सबऑर्डिनेट। तो सुपीरियर जो है वो अपना काम का कुछ हिस्सा सबऑर्डिनेट्स को डेलीगेट कर देता है। तो यहाँ पे डेलीगेट करता है वो अथॉरिटी, यानी कि जो काम सुपीरियर कर रहा था वो अब उसका कुछ हिस्सा जो है काम का वो सबऑर्डिनेट भी कर सकता है। लेकिन सपोज कर लेते हैं कि सबऑर्डिनेट्स ने वो काम नहीं किया या गलत कर दिया, तो क्या ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा? नहीं। तो हमेशा ध्यान रखना कि एक सुपीरियर जो है वो अपने सबऑर्डिनेट्स को सिर्फ और सिर्फ अथॉरिटी डेलीगेट कर सकता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा सुपीरियर के पास होती है। तो फोर्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The credit for conducting Hawthorne experiment goes to. आपको बताना है कि Hawthorne Experiment को कंडक्ट करने का जो श्रेय है, क्रेडिट है, वो किसको जाता है? Peter Drucker, F W Taylor, Elton Mayo या फिर none of the above. Peter Drucker ने क्या दिया है? MBO को कॉन्सेप्ट दिया है। इन्होंने एक बुक लिखी थी बहुत ही famous, the practice of management. मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, the practice of management in the year 1954। इसीलिए इन्हें हम फादर ऑफ MBO कहते हैं। नेक्स्ट है एफ डब्ल्यू टेलर। तो एफ डब्ल्यू टेलर को हम फादर ऑफ Scientific Management कहते हैं, Scientific Management. नेक्स्ट है एल्टन मेयो। इनका पूरा नाम क्या है? George Elton Mayo. Hindi में इसको आप मायो पढ़ सकते हैं। तो Hawthorne Experiment को कंडक्ट किया था एल्टन मेयो ने। तो फिफ्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। Hawthorne Experiment को मैंने एक सेपरेट लेक्चर में डिटेल में कवर किया है, तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जो भी सारी चीज़ें इस वीडियो में मैंने डिस्कस की है, मैंने डिटेल में ऑलरेडी सारे टॉपिक पे वीडियो बना लिया है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से सारे लेक्चर्स को डिटेल में ज़रूर देखिएगा। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप हमें Instagram पे पूछ सकते हैं, हमारी आईडी है study commerce ऑफिशियल। तो ये था यूपी टीजीटी पीजीटी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। Thank you.